जब भी आप तैयारी करें, मोटिवेट होने के लिए अपनी कॉपी किताब जहां पे आप पढ़ाई करते हैं वहां पे लिख लीजिए कि सफलता निश्चित है, बस उस प्रक्रिया में पहुंचने में मुझे वक्त लग रहा है।
फैक्चुअल और प्लस कंसेप्चुअल, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग जब भी किसी आयोग में आता है, चाहे वो यूपी हो चाहे वो अन्य हो, यूपीएससी में भी है, तो वहाँ पर थोड़ा एनालिटिकल बेस्ड जो सवाल है वो भी पूछा जाता है।
मान लो तो हार है और ठान लो तो जीत है। तो सर मेरे अकॉर्डिंग टाइम बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। आप जिस भी जॉब में हैं, हमें इतना टाइम मिलता है कि हमने गोल को लेकर अगर सीरियस हैं तो धीरे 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 हम उस गोल की तरफ बढ़ें और अपने एग्जाम को क्रैक करें।
कहते हैं कि ज्ञान का होना जरूरी जितना है उतना ही ज्ञान का प्रयोग कर पाना भी जरूरी होता है। It's not about having the knowledge, rather it is about using the knowledge also.
अगर आप मेहनत कर रहे हैं तो वह एक पोस्ट आपके लिए तैयार है। भैया हम बिहारी हैं, कब हमने हिम्मत हारी है, कोशिश आज भी जारी है, चल रही bpsc की तैयारी है। नमस्कार साथियों, मैं दीपक कुमार सिंह आज आप सभी का स्वागत करता हूं। एक लंबा प्रयास, एक लंबे समय से चल रही हमारी कठिन परिश्रम, bpsc की तैयारी, और अभी हाल ही में आपने अड़सठवीं bpsc प्रारंभिक परीक्षा को दिया है, उस एग्जाम में अपीयर हुए हैं। अब आपके सामने चुनौती है 69th bpsc की। बच्चों, एक लंबा सफ़र होता है, एक समय सीमा बहुत ज़्यादा होती है, मन में बहुत से चिंतन भी होते हैं। बहुत से बच्चे हैं जो ग्रामीण इलाकों से आते हैं, पिछड़े क्षेत्रों से आते हैं, और भी कुछ बच्चे हैं जो शहरों से हैं। जो बच्चे ग्रामीण और पिछड़े इलाकों से आते हैं उनके सामने तो चुनौती है ही, लेकिन जो बच्चे शहरों से आते हैं उनके सामने भी कम चुनौती नहीं है। इन्हीं प्रश्नों का जवाब लेकर हम आज अपने सभी पैनलिस्ट के साथ यहाँ पर हाजिर हुए हैं और आज आपके हर एक डाउट, जितने भी आपके संदेह रहे हों, जितने भी आपके डाउट रहे हों bpsc exam की तैयारी से रिलेटेड, उन सभी चीज़ों पे डिस्कस करेंगे हम सभी मिलकर आज। चलिए तो मैं आपको इंट्रोड्यूस कराता हूं आज के हमारे महान दिग्गजों से, भारत के वो सर्वश्रेष्ठ शिक्षक जिन्होंने अपने अपने क्षेत्रों में बहुत कुछ नाम कमाया है और बच्चों के साथ में लगे रहे हैं और बहुत से रिजल्ट दिए हैं। तो सबसे पहले मैं आपको इंट्रोड्यूस करना चाहूँगा हमारे डॉक्टर मोहम्मद सलीम सर से। विज्ञान बोला जाता है कि आज वर्तमान में अगर ज्ञान है तो विज्ञान से है। bpsc की परीक्षा में 30 नंबर के आसपास में विज्ञान से क्वेश्चन आते हैं और उसी विज्ञान क्षेत्र के सबसे बड़े दिग्गज डॉक्टर मोहम्मद सलीम सर जिनके वीडियोज पे आप सबने इतना प्यार लुटाया है कि एक महीने पहले वीडियो आया, आपने भर भर कर प्यार दिया है, बहुत अच्छे कमेंट दिए हैं, और उन्हीं सर को हम मैं आपके सामने लेकर आया हूं आपके विज्ञान से संबंधित चीजों पे डिस्कस करने के लिए। दूसरे नंबर पे हमारे साथ जुड़ेंगे बिहार के लाल, बिहार के लाल हैं, नाम वरुण सिंह सर है। एग्जाम के एक दिन पहले बच्चे बहुत परेशान थे, करंट अफेयर का क्या किया जाए। सर ने बोला अगर मैं हूं तो चिंता की बात नहीं है। छह घंटे तक लगातार सर ने पूरे एक साल का करंट अफेयर कराया और आप सभी बच्चे लगातार जुड़े रहे। वह विश्वास, वह प्रेम है आपका सर के लिए। वह सर भी हमारे साथ हैं यहां पर, वरुण सिंह सर। तो वरुण सर से भी डिस्कस करेंगे, बहुत चर्चाएं करेंगे। और उसके बाद फिर हमारे साथ में हैं नमन सर। गणित, अंकों का खेल, कहते हैं कि गणित सब्जेक्ट मात्र नहीं है, कोई विषय नहीं है, जादू है। आर्यभट्ट, जिनकी शुरुआत बिहार के उस क्षेत्र से है, उस bpsc exam में 10 नंबर आते हैं। 10 नंबर का जो आपका क्वेश्चन पूछा जाता है वह क्वेश्चन आपका मैथ ही है। उन मैथ के क्वेश्चन को कैसे आसान बनाना है, 10 नंबर किस प्रकार से आपके लिए मजबूत करने हैं, उन पे भी चर्चा करेंगे हम अपने नमन सर से। फिर अंत में आते हैं हमारे भूगोल के महान दिग्गज हमारे जगदीश सर। जगदीश सर, अगर बच्चों मैं आपको बताऊं तो कहा जाता है कि भूगोल बहुत ही रोचक है, बहुत रोचक सब्जेक्ट है, लेकिन विषय तभी रोचक लगता है जब पढ़ाने वाला उतना ज्यादा रोचक हो। जगदीश सर को प्यार से सभी बच्चे जे जे सर के नाम से जानते हैं। मानो कि ज्योग्राफी के क्षेत्र में दिग्गज ही नहीं है, जादूगर भी हैं। मैप में किस प्रकार से आपको उत्तर से दक्षिण तक नापना है, पूरब से पश्चिम तक ना-, नापना है, एक एक स्टेट को किस प्रकार से याद रखना है, सबकी ट्रिक मौजूद है सर के पास में। कैसे उन्होंने आपके इस bpsc की तैयारी जो आप देकर आए हैं अड़सठवीं, उसको आसान बनाया और अब 69th bpsc में आपके साथ कदम से कदम मिलाकर चलने के लिए हमारे साथ हैं जगदीश सर। तो इस प्रकार से ये हमारे सभी पैनलिस्ट यहाँ पर अवेलेबल हैं और एक एक करके मैं उन आप सभी के वो डाउट जो लंबे समय से आप सभी ने कमेंट करके पूछे हैं उसको psc wallah की टीम ने अरेंज किया। उन सभी डाउट को लेकर मैं यहाँ पर एक एक प्रश्न आप ही के प्रश्न हैं, वो मेरे नहीं हैं, वो आपके प्रश्न हैं। आपके सामने जो इस bpsc की तैयारी में चुनौती है, उस चुनौती को लेकर यहाँ पर हर एक प्रश्न के बारे में उत्तर के लिए मैं आज अपने दिग्गजों के सामने आया हूँ और एक हिसाब से मैं आपकी तरफ से क्वेश्चन पूछ रहा हूँ। ये आज हमारे गुरु हैं और मैं नतमस्तक हूँ इनके सामने। तो सबसे पहला क्वेश्चन जो है वो मैं पूछना चाहूँगा यहाँ पर डॉक्टर मोहम्मद सलीम सर से।
सलीम सर से जो हमारा क्वेश्चन है काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और काफ़ी ज़रूर क्वेश्चन भी है। क्वेश्चन ये है कि सर BPSC exam यूपीएससी से कैसे अलग है, इसकी तैयारी करते समय बच्चों को किन बातों का ध्यान रखना चाहिए? सर प्लीज आप कुछ बच्चों को बताएं।
सर पहले तो thank you sir, आपने बहुत सम, सम्मान के साथ जो इंट्रोडक्शन दिया, तो थैंक यू सो मच. सबसे पहली बात तो ये है कि जैसे कि यूपीएससी और BPSC, देखिए बेसिक तैयारी तो सब सेम है, सब्जेक्ट सेम है, सारी चीज़ें सेम हैं, लेकिन जो अगर हम अगर थोड़ा सा बाइफर्केट करें इन चीज़ों को, तो यूपीएससी की तैयारी और BPSC की तैयारी में जो बेसिक डिफरेंस आता है वो आता है सिलेबस का। ठीक है, यूपीएससी का सिलेबस और BPSC के सिलेबस में, ठीक है, थोड़ा सा डिफरेंस है, थोड़ी सी चीज़ें अलग हैं। BPSC की तैयारी करने में जो सिलेबस, जैसे कि प्रीलिम्स का प्रीलिम्स होता है, तीन टायर परीक्षा होती है, तो आप सबको पता ही होगा कि थ्री टायर एग्जाम दोनों होता है। यूपीएससी का भी प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू होता है, यानी जिसे पर्सनालिटी टेस्ट बोलते हैं। उसी तरह से BPSC में भी प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू होता है। तो बेसिक तो सेम है, बट यूपीएससी के और प्रीलिम्स का जो सिलेबस है और BPSC के प्रीलिम्स का सिलेबस है, उसमें थोड़ा डिफरेंस आ जाता है। और उसमें बेसिक सब्जेक्ट वही हैं, हिस्ट्री आएगी, साइंस आएगी, दोनों में आएंगी, साइंस आएगी, ज्योग्राफी आएगी, एनवायरनमेंट आएगा, पॉलिटी आएगी, वो सारी चीज़ें सेम है। लेकिन जैसे BPSC में कुछ एक्स्ट्रा चीज़ जोड़ दी जाती है, जैसे कि BPSC में आपसे पूछा जाता है दस नंबर का आपका आ जाता है मैथमेटिक्स। ऐसा यूपीएससी नहीं करती। यूपीएससी में सीसैट का अलग पेपर होता है, ठीक है, वहाँ पे दो पेपर होते हैं, तो सीसैट का अलग पेपर होता है, तो उसमें वो रीजनिंग और मैथमेटिक्स वगैरह पूछते हैं। लेकिन यहाँ पे क्योंकि एक ही पेपर होता है और उसी पेपर के अंदर मैथमेटिक्स के क्वेश्चंस डाल दिए जाते हैं, तो ये थोड़ा सा डिफरेंस हो गया प्रीलिम्स की बात की जाए। इसके अलावा BPSC के प्रीलिम्स की अगर बात की जाए तो BPSC के प्रीलिम्स में प्रीलिम्स में बिहार फोकस जो करंट अफेयर्स होते हैं, बिहार फोकस जो है पॉलिटी है, ज्योग्राफी है, हिस्ट्री है, उस पर फोकस क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो एक ये डिफरेंस आता है। तो मतलब ये है कि बेसिक चीज़ें सेम है, बट थोड़ा सा डिफरेंस आ जाता है अगर आप BPSC की तैयारी करते हैं। तो जैसे कुछ लोग यूपीएससी की और BPSC की दोनों तैयारी करते हैं, तो मैं उनके लिए कहना चाहूँगा कि जैसे यूपीएससी की आप तैयारी करते हैं, BPSC की तैयारी दोनों साथ में कर रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जब BPSC को जब आप देने जाएं तो आपको बिहार स्पेशल और कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कि थोड़ी सी अलग हैं यूपीएससी से, जैसे कि मैथमेटिक्स का एक क्वेश्चन पोर्शन आता है, तो उस पर आपको कंसंट्रेट करना चाहिए जब आप BPSC के लिए जाएं। पे, पेपर बेसिक तैयारी आप यूपीएससी की कर रहे हैं, सारी चीज़ें वही आ रही हैं, लेकिन जब आप BPSC को फोकस कर रहे हैं तो दो से तीन महीने आप पहले उसके प्रीलिम्स एग्जामिनेशन से पहले फोकस हो जाए BPSC में जो एक्स्ट्रा चीज़ें आपसे पूछी जाती हैं उसके लिए आप फोकस हो जाएँ। तो ऐसा प्रीलिम्स का। इसी तरीके से मेन्स में चले जाएँ तो मेन्स में अभी सिलेबस कुछ चेंज हुआ है, ठीक है, जिसमें जैसे कि एसए का पेपर आ गया तो एसए का पेपर भी यूपीएससी में होता है। यूपीएससी में ऐसा है कि जीएस का पेपर है, फिर उसके अलावा जी यूपीएससी की बात की जाए तो जीएस के पेपर हैं, जीएस के पेपर के अलावा जो है वो ऑप्शनल के पेपर हैं, इसके अलावा एसए है, तो ये सारी चीज़ें हैं। जबकि BPSC की अगर बात की जाए तो BPSC में जो सिलेबस है वो थोड़ा सा डिफरेंट हो चुका है, उसमें इस तरीके के चार जीएस के सिलेबस, जीएस का पेपर नहीं होता है, ठीक है। तो इस तो बहुत सारे उसमें मतलब BPSC का जो मेंस है वो काफ़ी डिफरेंट हो जाता है आपके यूपीएससी से। पूरा सिलेबस हम लोगों ने यहाँ पे क्योंकि उतना वक्त नहीं है तो उसको, उसको डिस्कस किया जाए, लेकिन ये है कि उसका जो सिलेबस है वो बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट हो जाता है मेंस की मैं जहाँ तक बात कर रहा हूँ यूपीएससी से। और यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी जैसे दो लोग, फिर मैं वही बात करूँगा, कुछ लोग यूपीएससी की भी तैयारी करते हैं और BPSC को भी फोकस करते हैं। तो यूपीएससी की जो बेसिक तैयारी आप कर रहे हैं उसे आप करते रहिए, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन इसके अलावा जब आप BPSC के लिए फोकस हों कि BPSC को आपको एग्जाम देना है, BPSC का एग्जाम देना है, तो BPSC के लिए जब फोकस हो तो आप BPSC के सिलेबस के अकॉर्डिंग जो है दो से तीन महीने पहले मेंस जब होने वाला होता है तो आप फोकस हो जाएं कि आपको यूपीएससी बहुत बड़ा एरिया है, ठीक है, यूपीएससी में बहुत बड़े लेवल की तैयारी होती है, उसमें फिर आपको फोकस होना होता है कि BPSC में क्या पूछा जाता है, अकॉर्डिंग टू सिलेबस आप फोकस होकर आप उसके, उसके हिसाब से जो है वो मेंस की तैयारी कर सकते हैं। इसके अलावा जो है यूपीएससी में जो क्वेश्चन पूछने का तरीका है, दूसरा जो डिफरेंस आता है क्वेश्चन पूछने के तरीके पे आता है, तो यूपीएससी का जो क्वेश्चन होता है वो कॉन्सेप्चुअल बेस होता है, यानी उसमें आप किसी भी चीज़ की बड़ी अच्छी समझ होनी चाहिए, कोई भी कॉन्सेप्ट है तो उसके बड़ा बड़ी अच्छी समझ होनी चाहिए। जबकि अभी भी BPSC की अगर बात पूछी जाए, खास करके अगर मैं प्रीलिम्स की बात करूं तो बहुत सारे फैक्चुअल क्वेश्चंस जो हैं वो BPSC में पूछे जा रहे हैं, यानी BPSC में जो पूछने का तरीका है वो थोड़ा फैक्ट वाइज है, आपको चीज़ों के फैक्ट के बारे में पता होना चाहिए। जबकि यूपीएससी में क्या है, आपकी समझ, सब्जेक्ट की समझ आपकी बहुत ज़बरदस्त होनी चाहिए, ठीक है। आप बहुत सारे लोगों का ये रहता है क्या सर हम यूपीएससी की तैयारी के साथ साथ BPSC कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं, कोई इसमें दिक्कत नहीं है। अगर यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आप यूपीएससी ओवरऑल लेकर चलें, लेकिन साथ ही साथ BPSC को जब एग्जाम से पहले फोकस कर लें कि भाई हमें BPSC का प्रीलिम्स देना है, मेंस देना है, एक ये चीज़ हो गई। दूसरा जो होता है कि दूसरा जो कुछ लोग ऐसे होते हैं जो सिर्फ bpsc ki tayari करना चाहते हैं, तो ठीक है, तब तो फिर उनको यूपीएससी का सिलेबस से मतलब नहीं होना चाहिए। BPSC का आप सिलेबस उठाइए, प्रॉपर सिलेबस को देखिए, उसी के अकॉर्डिंग आप देखना, देखना शुरू कीजिए, उसी के अकॉर्डिंग टॉपिक्स को तैयार करना शुरू कीजिए। हम लोग अपनी पूरी कोशिश करते हैं अपने चैनल पर कि आपको BPSC फोकस जो है वो सारे वीडियोज़ प्रोवाइड किए जाएँ, वो पूरे फोकस है, हमारे हर सब्जेक्ट टीचर बहुत अच्छे से कर रहे हैं और वो हम लोग लगातार दे रहे हैं, उससे ज़्यादा आपको करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। हम लोग कुछ बुक्स आपको बताते हैं, कुछ हम अपने हिसाब से आपको प्रोवाइड करते हैं, बस उन पर आप कंसंट्रेट कीजिए, पूरी तरीके से हमारे साथ जुड़े रहिए, हम आपको BPSC के आपके जो लक्ष्य तक है उसको पहचानने के पूरा प्रयास करेंगे।
धन्यवाद सर। तो बच्चों, जिस प्रकार से आपने देखा कि ये जो क्वेश्चन आपके मन में हमेशा से रहता है कि यूपीएससी और BPSC में किस प्रकार से तैयारी करें, तो इस आधार पर सर ने बहुत अच्छे से आपको समझाया। हर एक बात को नोट करके रखिएगा।
अब रउआ लोग एग्जाम दे के आवत नहीं अड़सठवीं BPSC के तैयारी के, लेकिन एगो तो मन में डाउट होई जे एग्जाम दे के आइल बा और जेकरा के अगला अगला एग्जाम देवे के बा, एगो मन में डाउट बा और ऊ प्रश्न आप ही लोगन के प्रश्न बा जेकरा के पूछे खातिर हम जात नहीं बिहार के लाल के पास में। जी हाँ, आप सबके चहेते वरुण सर। वरुण सर, आपसे एक बहुत अच्छा क्वेश्चन है जो BPSC के बच्चों के लिए रहता है। अभी एग्जाम हुआ तो BPSC का जो एग्जाम है वो पहले के एग्जामों से किस प्रकार से अलग था, और दूसरा जो निगेटिव मार्किंग है वो इस एग्जाम में बच्चों के सामने किस प्रकार से चुनौतियां लेकर आया है, ताकि जो अगले साल बच्चे जा रहे हैं पेपर देने, जो दे गए हैं उन्होंने तो यह महसूस किया होगा, लेकिन जो बच्चे अगले साल पेपर देने जा रहे हैं 69th BPSC का, उनके लिए आप थोड़ा गाइड करें, उनको बताएं कि किस प्रकार से किन बातों का ध्यान रखें। Sir please.
धन्यवाद सर, धन्यवाद दीपक सर। सर जैसे प्री कोविड था और एक पोस्ट कोविड हुआ तो अर्थव्यवस्था में काफ़ी बदलाव देखने को मिला। उसी प्रकार से सिक्सटी सेवेंथ और उसके बाद का जो फेज है, मतलब सिक्सटी एट्थ मीन्स सिक्सटी सेवेंथ से पहले और सिक्सटी सेवेंथ के बाद, तो सिक्सटी एट्थ छात्र दे रहे हैं। तो सिक्सटी सेवेंथ के पहले क्या था और सिक्सटी सेवेंथ में भी क्या था कि नेगेटिव मार्किंग नहीं होती थी, और नेगेटिव मार्किंग नहीं होने के कारण छात्रों को जो डर लगता था वो लगता था केवल और केवल पांचवें ऑप्शन से, क्योंकि उसमें होता तो लिखता तो पांचवा नंबर है, लेकिन उसमें होते दो ऑप्शन हैं, एक more than one of the above और एक नन ऑफ the above, तो कुल छः ऑप्शन हो जाते थे। उसके बाद क्या हुआ कि उसके बाद आयोग ने यह फैसला लिया कि हम, हम छात्र के अनुसार यह डिसाइड करेंगे कि हमें नेगेटिव मार्किंग देना चाहिए नहीं देना चाहिए। छात्रों से फॉर्म भराते समय ऑप्शन मांगा गया। फिर नेगेटिव मार्किंग जो है उसको आयोग ने लागू कर दिया कि सभी क्वेश्चन के लिए नेगेटिव मार्किंग होगा। अब इसमें क्या है, one by fourth negative marking है। तो चुनौती सर इसकी जो ऐसी है कि ये यूपीएससी से भी टफ बना देती है इसको, क्योंकि यूपीएससी में आप कुछ गेस कर सकते हैं, कुछ इंटेलिजेंट गेस कर सकते हैं। इसमें जैसे ही आप इंटेलिजेंट गेस करने जाएंगे वैसे ही आपको पांचवा ऑप्शन दिखेगा जिसमें होगा नन ऑफ the above या फिर more than one of the above. तो आप कुछ इंटेलिजेंट गेस भी नहीं कर पाएंगे। जैसे अगर कहीं पर अगर पूछा गया कि यहाँ के फॉरेस्ट रिपोर्ट के बारे में पूछ लिया गया तो आपको परसेंटेज तक याद रखना पड़ेगा और पॉइंट तक याद रखना पड़ेगा, क्योंकि अगर मान लो 16.62% है और ऑप्शन में 16.4% दिया है तो यूपीएससी होता तो आप गेस कर देते, BPSC होगा तो 16.4 को रॉन्ग मान लेगा और वो आंसर क्या दे देगा, आंसर दे देगा नन ऑफ the above. तो इस हिसाब से ना यूपीएससी के जो गेसिंग होता है, इंटेलिजेंट गेसिंग, वो BPSC में तो सबसे पहले काम आती नहीं है, क्योंकि यहाँ पर एक पांचवा ऑप्शन है जो आपको हमेशा हॉन्ट करता रहता है कि भाई ये अगर सही है तो फिर पांचवा ऑप्शन भी तो हमारे पास है, पांचवा विकल्प भी तो है हमारे पास। और साथ ही साथ इस बार नेगेटिव मार्किंग भी जुड़ गया।
आयोग के चेयरमैन सर ने कहा कि 68th के बाद हम डिसाइड करेंगे कि ई ऑप्शन रखना है या नहीं रखना है, लेकिन अभी तो ई ऑप्शन रहेगा। और इस बार क्या हुआ है कि नेगेटिव मार्किंग भी है और ई ऑप्शन भी है, तो दोहरी चुनौती है। तो इस दोहरी चुनौती से निपटने के लिए छात्रों को मतलब पूरा फैक्चुअल कमांड जो है वो करना पड़ेगा, फैक्चुअल और प्लस कंसेप्चुअल, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग जब भी किसी आयोग में आता है, चाहे वो यूपी हो चाहे वो अन्य हो, यूपीएससी में भी है, तो वहाँ पर थोड़ा एनालिटिकल बेस्ड जो सवाल है वो भी पूछा जाता है। तो फैक्चुअल और प्लस एनालिटिकल, इन दोनों के बारे में हमें पूरी गहनता से पढ़नी पड़ेगी। इवन यूपीएससी से ज़्यादा पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि यूपीएससी में आपको क्या है कि यूपीएससी में आप थोड़ा सा भी दिमाग लगाकर भी गेस कर सकते हैं कि सर बाबर कब आया था, अकबर कब आया था। थोड़ा सा अगर कोई टाइमलाइन भी याद है तो आपको याद आ जाएगा बाबर पहले था या अकबर बाद में था। लेकिन यहाँ पर आपको एकदम एक्यूरेट डेटा चाहिए, नहीं तो फिर आपके पास जो है पांचवा ऑप्शन विकल्प आएगा और फिर आप सोच कर आएंगे कि हमने 120 नंबर का मार्क्स, अ, का बना कर आए हैं और पता चला कि नेगेटिव मार्किंग भी हो गई और कुछ का आंसर जो है वो ई भी हो गया। तो अगर देखा जाए तो दो चुनौती तो है, एक नेगेटिव मार्किंग की चुनौती है और साथ ही साथ एक चुनौती ई ऑप्शन की है, और साथ ही साथ कुछ आयोग जो गलत सवाल दे देता है वो एक अलग चुनौती बन जाती है। तो छात्र जो है तीन चुनौती लेकर एक साथ एग्जाम दे रहे होते हैं और इस बार भी उन्होंने ऐसा ही एग्जाम दिया। लेकिन सर हम लोगों ने क्रैश कोर्स में ये, अ, काफ़ी फोकस किया था कि हम लोग एनालिटिकल तरीके से भी पढ़ाएं, हम लोग कॉन्सेप्चुअल तरीके से पढ़ाएं, चाहे दीपक सर हिस्ट्री पढ़ा रहे हो, अ, सर ने साइंस पढ़ाया, मैथ्स पढ़ाया, ज्योग्राफी पढ़ाए, अ, अक्षत सर ने पॉलिटी पढ़ाया, सब ने इन चीज़ों का ख्याल रखा है। तो मुझे नहीं लगता है कि जो छात्रों ने हम लोगों से पढ़ा है और जो मैं पेपर देख रहा हूँ तो उनको कहीं से भी कोई परेशानी आई होगी। हालांकि नेगेटिव मार्किंग है, लेकिन उसके साथ ही हम लोगों को अब चलना पड़ेगा, क्योंकि अब हम शिकायत करके कुछ कर नहीं सकेंगे।
जी सर, चलिए सर, धन्यवाद सर। तो जैसा कि बच्चों आप सभी को मालूम है, सर ने बहुत अच्छे से आपको समझाया और सारी जानकारी दी कि अब जो उनहत्तरवीं आपकी BPSC है, जो हम लोग तैयारी करने जा रहे हैं 69th bpsc की, वह किस प्रकार से करनी है, उसमें किस प्रकार से बदलाव हैं और नकारात्मक जो नेगेटिव मार्किंग उसको लेकर क्या चैलेंजेस हैं। अगला प्रश्न मेरा जो है वो नमन सर से है। आप सभी को मालूम है बच्चों कि बिहार, अगर मैं मगध के इतिहास की बात करूं, जैसा कि मैं इतिहास पढ़ाता हूं तो मैं बार-बार इतिहास के पन्नों को पलटकर वहां चला जाता हूं, तो आर्थिक रूप से काफ़ी विकसित क्षेत्र रहा है, लेकिन एक लंबे समय के बाद में राजनीतिक परिवर्तन और बहुत कुछ होने के बाद में आज इसी बिहार में हमनी के ऊपर परिवार के दबाव रहेला।
ये दबाव खाती कमाए खाती आदमी बाहर निकल जाला। ऐसे बहुत से लोग हैं, अगर आप देखेंगे तो हमारे यहाँ से केवल वो बच्चे नहीं हैं, वह व्यक्ति नहीं है जो मजदूरी करने गया है। बिहार का बहुत सा छात्र है जो बड़ी-बड़ी कंपनियों में आपके अमेरिका तक गया है और वहां तक बड़ी-बड़ी कंपनियों में जाकर रोजगार कर रहा है। नोएडा में है, दिल्ली में है, बंबई में है और सब जगह के अर्थव्यवस्था को बढ़ा रहा है। लेकिन साथ ही उसका सपना है अपने बिहार के लोगों के लिए कुछ करना। तो आखिर वह किस प्रकार से नौकरी के साथ-साथ तैयारी कर सके और जिसमें तैयारी करके वह बिहार वापस आए और अपने बिहार को उस इतिहास, उस इतिहास के उस क्रम में लेकर जाए, जब मगध के समय में इतिहास इतनी तेजी से विकसित हुआ था, उस क्रम में लेकर जाए, अपना योगदान दे पाए, तो किस प्रकार से तैयारी करेगा। तो इसी पे, इसी पे आधारित मेरा प्रश्न है नमन सर से कि नमन सर प्लीज आप बच्चों को बताएं कि बहुत से बच्चे हमारे बाहर हैं और वो बच्चे अभी करंट में वर्किंग हैं, तो कार्य के साथ में नौकरी करते करते किस प्रकार से समय निकालें और किस प्रकार से bpsc ki tayari करके सफलता हासिल कर सकते हैं अगले एग्जाम में। जी सर,
चलो पहले तो बहुत बहुत धन्यवाद सर इतना सम्मान देने के लिए।
Thanks,
sir जैसे कि आपने कहा कि आपका जो जो हमारे बिहार के स्टूडेंट्स हैं वो वापस बिहार आए हैं, ऐसा नहीं है सर, बिहार के नहीं, मैं मानता हूँ कि हर एक जगह का स्टूडेंट जो होता है, कभी-कभी आर्थिक स्थिति ऐसी होती है कि वो जॉब करने चले जाते हैं और वो चाहते हैं कि हम एक सरकारी नौकरी लें। तो सर अभी जस्ट अभी का एग्जाम्पल है मेरे पास, और ये मेरे एक स्टूडेंट थी, तो उन्होंने वो जॉब कर रही थी और उनकी जॉब की जो टाइमिंग थी वो मॉर्निंग नौ बजे से शाम को सात बजे तक थी, और उसके बाद उन्हें घर का भी देखना होता था। आफ्टर that उन्होंने सर एग्ज़ाम क्रैक किया है। तो मैंने उनसे इंटरव्यू में पूछा, मैंने कहा आपने कैसे किया, तो उनका सिर्फ और सिर्फ यही सवाल था, बोला सर टाइम बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। बोली सर मैं सुबह जल्दी उठती थी, मैं प्रिपेयर करती थी, फिर अपना खाना वाना सब बनाती थी। अगर मुझे दोपहर में 45 मिनट्स का टाइम मिलता था तो सर खाना खाने में कितना समय लगता है, दस मिनट पंद्रह मिनट, हम बाकी के आधा घंटा तो गॉसिप में रखते हैं। तो बोली सर मैं उस आधा घंटे में मेरे पास बुक रहती थी और जब भी मुझे टाइम मिलता था, चाहे आधे घंटे का मिले पंद्रह मिनट का मिले, मैं उन चीज़ों को पढ़ती थी जो मेरे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। और मैंने उसके बाद रात में दो से तीन घंटे पढ़ा। मैंने अपना स्लीपिंग टाइम, सर बहुत से लोग बहुत से लोग कहते हैं कि हमें आठ घंटे दस घंटे सोना चाहिए, बट सर मेरे अकॉर्डिंग हमें उतना सोना चाहिए, पाँच से छः घंटे की नींद हमारे लिए पर्याप्त होती है। और जब हम एक गोल को सोचते हैं कि हमें ये चीज़ अचीव करनी है तो वो शायद और थोड़ा कम हो जाती है। तो उन्होंने ये कहा, बोले सर मैंने अपने सोने को टाइम डिक्रीज़ करा और अपने जो पेपर है उसको लेके मैं बहुत सीरियस थी, और उसी का नतीजा ये था कि मैंने जॉब के साथ साथ अपना एग्ज़ाम मैंने क्रैक कर लिया। तो मेरे ख्याल से सर एक गट फीलिंग होनी चाहिए, एक बिल्कुल पेपर को लेके ये होना चाहिए कि मुझे करना ही करना है। जैसे किसी महान व्यक्ति ने कहा है, मान लो तो हार है और ठान लो तो जीत है। तो सर मेरे अकॉर्डिंग टाइम बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। आप जिस भी जॉब में हैं, हमें इतना टाइम मिलता है कि हमने गोल को लेकर अगर सीरियस हैं तो धीरे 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 हम उस गोल की तरफ बढ़ें और अपने एग्ज़ाम को क्रैक करें।
धन्यवाद सर। तो बच्चों, जिस प्रकार से आप सभी ने देखा कि नमन सर ने बहुत अच्छे से आप सभी को समझाया कि टाइम मैनेजमेंट किस प्रकार से करना है, एग्जाम की तैयारी में किन बातों का ध्यान रखना है और किस प्रकार से आप नौकरी करते करते, जिसमें क्योंकि आपके ऊपर बहुत सारा प्रेशर है, घर को भी संभालना है, खुद की आर्थिक जो स्थिति है उसको लेकर अच्छे से चलना है और साथ में सफलता हासिल करनी है और अपने क्षेत्र का विकास भी करना है। तो आप सभी को मालूम है कि पीडब्ल्यू जो है वह ऑनलाइन सभी चीज़ें आप जब देख रही देख ही रहे हैं कि psc wallah चैनल पे ऑनलाइन सभी चीज़ें आपके लिए अवेलेबल हो रही हैं, हम लोग आपको पढ़ा भी रहे हैं। तो इस प्रकार से अब वर्किंग के साथ में पढ़ना आसान बहुत हो गया है। ठीक है, अब अगला जो मेरा प्रश्न है उसमें से आप में से जितना भी बच्चे अभी सुन रहे हैं, नब्बे प्रतिशत बच्चे जो हैं उनको यह क्वेश्चन काफ़ी करीब लगेगा, लगेगा कि हाँ यार ये तो मेरे भी मन में था या फिर मेरे मन में भी है। जो जिनके क्लियर हो गए डाउट उनके मन में कभी तो था और बहुत से बच्चों के मन में अभी है। तो प्रश्न मेरा जो अगला है वो है हमारे ज्योग्राफी के, भूगोल के दिग्गज जगदीश सर से। तो जगदीश सर, मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछना चाहूँगा कि bpsc की तैयारी करते समय जो हमारे अभ्यर्थी हैं, जो हमारे स्टूडेंट्स हैं, जब ये तैयारी करते हैं तो एक मन में बहुत लंबे समय से डाउट होता है एक इंग्लिश वर्सेस हिंदी का, कि तैयारी इंग्लिश माध्यम से की जाए या हिंदी माध्यम से की जाए। मैंने बहुत बच्चों को देखा है जिन्होंने यूपीएससी की तैयारी अंग्रेजी में की है, लेकिन मालूम ना क्यों bpsc की तैयारी करते समय हिंदी में पूरी तरीके से शिफ्ट हो रहे हैं। और जो बच्चे हिंदी में हैं वह बच्चों को लगता है कभी-कभी अंग्रेजी में तैयारी की जाए, कंटेंट अवेलेबल है, बहुत कुछ है। तो हिंदी वर्सेज इंग्लिश का जो एक डाउट है बच्चों के मन में, कृपया उस पर बच्चों का मार्गदर्शन करें जगदीश सर।
धन्यवाद। सर, सबसे पहले जो आपने काइंड वर्ड्स हमारे लिए बोले उसके लिए, और दूसरा आप सभी बच्चों के लिए जिन्होंने psc wallah चैनल के ऊपर इतना प्यार और इतना सपोर्ट और एक एंगेजमेंट दिखाया। और अब आपके प्रश्नों पे आता हूँ सर, हिंदी और इंग्लिश, ये एक डायलेमा कह दूँ या फिर अंतर्द्वंद कह दूँ, खाली bpsc तक ही नहीं सर, ये आ, कई और प्रांतों के अंदर भी बेसिकली जहाँ पे हम पीसीएस की बात करते हैं तो वहाँ पे ये रहता है, क्योंकि यूपीएससी की सबसे एक डिमांड रहती है सर सिविल सर्विस के लिए आपके पास में सेंटर की जब आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो द हिंदू, इंडियन एक्सप्रेस जो कि इंग्लिश में ही अवेलेबल है, तो कई बच्चों का वहाँ पे माध्यम का इंक्लिनेशन जो है वो इंग्लिश की तरफ ज़्यादा रुझान रहता है। जबकि अब हम अगर बात करें हमारे bpsc की, तो bpsc में दोस्तों इस तरीके से देखा गया है कि सर पहले तो समय और दूसरा विशेष सामग्री, दोनों ही बेसिकली जो है आपके पास में सॉल्यूशन यहाँ पे हिंदी के अंदर मिल पाएगा। तो कम समय के अंदर सटीक सामग्री आपके पास में हिंदी में भी अवेलेबल है। और दूसरा यहाँ पे कोई कंपलसरी पेपर भी नहीं है, जैसा कि मुख्य परीक्षा के अंदर हम यूपीएससी में देख पा रहे हैं। हाँ, एक कंपलसरी पेपर हिंदी का जरूर है आपके पास में, जिसमें कि मुख्य परीक्षा में आपको मेरिट क्रॉस करनी है। तो यहाँ पे कई लोगों को लगता है कि सर इंग्लिश लें या फिर इंग्लिश बैरियर को क्रॉस करें तभी सिलेक्शन होगा। यह एक मिथक है। ऐसा माननीय आयोग के द्वारा कभी नहीं किया गया है कि सर हिंदी और इंग्लिश के बीच में कहीं भी आपके पास में पार्टीशन किया गया है। दोनों ही विषयों के लिए यहाँ पे सामग्री भरपूर अवेलेबल है और psc wallah टीम भी बेसिकली दोनों ही माध्यम के स्टूडेंट्स को जो है साथ साथ में डाल डाल और पात पात लेके चलने वाला है। जो मेरी मातृभाषा रही है, जो मैंने स्कूलिंग में सीखी है या फिर मैंने ग्रेजुएशन में बेसिकली सीखी है, अगर इंग्लिश है then good, अगर नहीं भी है तो हिंदी होते हुए भी sir majority of the selection आज भी अगर हम स्टेट पीसीएस में देखें तो हिंदी से आ रहे हैं। और यहाँ पे खाली मैं ये नहीं कह रहा हूँ खाली सिलेक्शन आ रहे हैं, रेदर टॉपर्स भी आपके हिंदी से आ रहे हैं। तो इस भाव को हटा लीजिए। तो क्या मेरे को यहाँ पे हिंदी या इंग्लिश का कोई डायलेमा रखना चाहिए? जो जिस भी विषय के अंदर, जिस भी माध्यम के अंदर आप अपना बेस्ट दे पा रहे हैं वह रखिएगा। सेकंड चीज, यह मिथक है कि सर इंग्लिश होगा तो ही सिलेक्शन होने वाला है। अगर इंग्लिश है वेल टू वेरी वेल, आप बहुत ही अच्छे तरीके से इसको लिख पाएंगे, नो डाउट आप इंटरनेशनल और करंट अफेयर्स में डेफिनेटली इसके अंदर अच्छा कर पाएंगे, बट हिंदी माध्यम वाला विद्यार्थी भी यहाँ पे कहीं पीछे नहीं रहने वाला है, ठीक है। तो आपको इस चीज़ को कहीं भी है, अगर इल्यूजन है, डिल्यूजन है, तो उसको हटा ले अपने मन से, और जो भी आपका माध्यम है उसमें कॉन्फिडेंट होते हुए सबसे पहले है उत्तर लेखन। आप पहले 10 हिंदी में क्वेश्चन लिखिए, आंसर लिखिए और 10 इंग्लिश में लिखिए, और फिर आप उसको कहीं इवेल्युएट करा सकते हैं, अपने मेंटोर से करा सकते हैं, पीडब्ल्यूपीसीएस वाला टीम के साथ में बेसिकली वो चीज़ की जा सकती है। तो इसके थ्रू क्या हो सकता है, आपके पास में स्थानीय लेवल पे हो सकता है या फिर आप इंटरनेट की इसमें हेल्प ले सकते हैं। तो आपको खुद ही पता चल जाएगा कि मेरा एक्सप्रेशन किसमें अच्छा है, और प्रैक्टिकल वे में आप बेसिकली यहाँ पे एक आंसर राइटिंग को क्राइटेरिया मानते हो, क्योंकि sir end of the day कहते हैं कि ज्ञान का होना जरूरी जितना है उतना ही ज्ञान का प्रयोग कर पाना भी जरूरी होता है। It's not about having the knowledge, rather it is about using the knowledge also. तो एंड ऑफ द डे मेरे को मुख्य परीक्षा में अपनी कलम और मस्तिष्क के प्रयोग से वहां पे आंसर राइटिंग करनी है, और वह आप जिस माध्यम में अच्छा कर पाए वही आपका आंसर रहने वाला है। That's all.
Thank you sir. तो जैसा कि आप सभी को मालूम है कि ये क्वेश्चन आप सभी ने महसूस किया होगा कभी ना कभी अपने इस तैयारी के दौरान में। अब आपके लिए इसमें किसी भी प्रकार का कोई प्रश्नवाचक चिन्ह जो है वह नहीं होगा। जिस माध्यम से है, जिसमें आप कंफर्टेबल फील कर रहे हैं, तैयारी करिए, ठीक है, और सफलता हासिल करिए। कहते हैं कि आर्यभट्ट का आविष्कार हूं मैं, मिथिला का संस्कार हूं मैं, बिहार हूं मैं। जी हाँ, एक और चीज जो बहुत से अभ्यर्थियों को कनेक्ट करके रखती है और कहते हैं कि कनेक्ट क्या उनके मन में समय समय पे लेकर उथल पुथल मचा के रखती है। क्योंकि जब bpsc की तैयारी करते एक लंबा समय है, इस लंबे समय के पूरे इस समय काल के दौरान कभी-कभी मन करता है तैयारी छोड़ दें, कुछ और तैयारी कर लें, किस प्रकार से बहुत सारे मन में थॉट आते हैं, डिमोटिवेट होते हैं। इसी को लेकर मैं अगला क्वेश्चन पूछूंगा, लेकिन उससे पहले मैं एक बात बोल देना चाहता हूं कि नालंदा विश्वविद्यालय जो प्राचीन समय में ज्ञान का केंद्र था, ज्ञान का केंद्र बिंदु था, उस नालंदा विश्वविद्यालय को तोड़ दिया गया। फिर भी मैं कहता हूं कि ज्ञान का भंडार हूं मैं, बिहार हूं मैं। जी हाँ, इसी पर अगला प्रश्न मेरा डॉक्टर सलीम सर से है। सलीम सर, बच्चे जब bpsc की तैयारी करते हैं बहुत लंबा समय है, इस लंबे समय के दौरान खुद को किस प्रकार से मोटिवेट रखें, कृपया इस पे बच्चों का मार्गदर्शन करें। सलीम सर।
सर, एक जैसा कि आपने बताया कि एक लंबा समय होता है और साथ ही साथ इसमें लंबा समय का मतलब अगर एक ही एग्जामिनेशन साइकिल को देखें तो लगभग एक साल का वक्त गुजरता है और उम्र ऐसी होती है कि बच्चा जो है वो ग्रेजुएशन करके आता है, ठीक है, कुछ पोस्ट ग्रेजुएशन के बाद आते हैं, ठीक है, इस वक्त बेरोज़गारी होती है, बहुत सारे बच्चे जो हैं वो जॉब में नहीं होते हैं, तो आ, उनको एक ये भी सताता है कि इस वक्त घर वालों का भी प्रेशर रहता है, समाज का भी प्रेशर रहता है कि भाई आप जो हैं वो इतने उम्र के हो गए हैं और अब आपको कमाना चाहिए, आपको कुछ ना कुछ अपने घर वालों को सपोर्ट करना चाहिए। तो बहुत तरीके के प्रेशर के साथ बच्चा जो है वो एग्जामिनेशन की तैयारी में आता है। शुरुआती दौर में तो कम रहती है, लेकिन बाद में जैसे जैसे समय इसमें बीतता जाता है ये प्रेशर बढ़ता चला जाता है। तो इस दौरान निगेटिव थॉट्स आना, ठीक है, नकारात्मक बातें आना, ठीक है, वो स्वाभाविक है और सबके साथ आती हैं। आज तक मैंने बहुत सारे आ, मेरे स्टूडेंट्स जो हैं, बहुत सारे बच्चे मेरे सेलेक्ट हुए हैं बिहार पीएससी में, यूपीएससी में। आज तक किसी स्टूडेंट को मैं नहीं जानता हूं जिसके साथ अपने स्ट्रगल नहीं रहे हैं। आज तक कोई ऐसा स्टूडेंट नहीं है जो कि बिल्कुल आराम से उसने तैयारी की हो और आराम से उसका एग्जामिनेशन निकल गया हो। सबके, हाँ, सबके अपना स्ट्रगल होता है, ठीक है, सबकी अपनी चैलेंजेस होते हैं, सबके अपनी लाइफ में चैलेंजेस होते हैं, स्ट्रगल होते हैं, और सब उस चैलेंजेस और स्ट्रगल को जब तक अच्छी तरीके से डील नहीं कर लेते हैं, फेस नहीं कर लेते हैं, तब तक वो सफल नहीं होते हैं। तो अगर आपके साथ ऐसा हो रहा है, कोई तैयारी कर रहा है और उसको लग रहा है वो बार बार डिमोटिवेट हो जा रहा है कि मेरे साथ बहुत दिक्कतें हैं, बहुत सारी परेशानियां हैं, बहुत सारी मुश्किलें हैं, तो मैं आपको ये बात कहना चाहूँगा और बहुत ही जिम्मेदारी के साथ कहना चाहूँगा कि कोई ऐसा आज तक सफल विद्यार्थी मैंने नहीं देखा है जिसके साथ अपने स्ट्रगल, अपने चैलेंजेस या अपनी जिम्मेदारियां नहीं रही हैं। हाँ, उन्होंने उस जिम्मेदारियों, स्ट्रगल को समझते हुए खूब मेहनत की, ज़बरदस्त तरीके से मेहनत की और फाइनली वो सेलेक्ट हुए और लगा, और सबसे बड़ी बात है वो लगे रहे, अपने आप को उसके अंदर उन्होंने भटकने नहीं दिया। बहुत सारे समाज का प्रेशर आता है, परिवार का प्रेशर आता है, खुद का प्रेशर होता है, ठीक है, कि हम क्या कर रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी वो लगातार प्रयास करते रहे और ये विश्वास रखा कि मुझे सफलता हासिल होगी और मैं इसी में सफल होकर दिखाऊंगा, और फाइनली वो सफल हो गए। तो एक होता है कि अपने आप को बना के रखना, इस फील्ड में बना के रखना। बार बार निगेटिव थॉट्स आएंगे, मुश्किलें आएंगी, दिक्कतें आएंगी, लेकिन आपका लक्ष्य बिल्कुल क्लियर होना चाहिए कि नहीं। एक बात और मैं कहना चाहूँगा कि लोग सोच, देखिए ये बिल्कुल सही कहावत है, सही बातें कही जाती हैं कि जब आप एक बड़ी तैयारी करते हैं या बड़ी चीज़ें हासिल करने की कोशिश करते हैं तो बड़ी चीज़ें आपको आसानी से कैसे दे दी जाए, वो आसानी से नहीं मिलेंगी, ठीक है। आपके ऊपर अगर बड़ी जिम्मेदारी, कल आप पूरा स्टेट, पूरा पूरा का पूरा राज्य संभालने जा रहे हैं, ठीक है, राज्य में लाखों लोगों की जिंदगियों की जिम्मेदारी, ठीक है, उनके जीवन की जिम्मेदारी आपको दी जाने वाली है, तो वो आपको इतनी आसानी से तो नहीं दी जा सकती ना। एक प्रोसेस, एक प्रक्रिया है, उसमें उसमें आपको गुजरना पड़ेगा, और वो जब प्रक्रिया जिस दिन कंप्लीट हो जाएगी, जिस दिन वो सुई का कांटा पूरा का पूरा घूम जाएगा, उस दिन आप अपने आप, उस दिन आपको उसका रिजल्ट मिलने लगेगा, उसमें कोई डाउट आपको नहीं है। अगर आपको मान लीजिए किसी कोई तैयारी कर रहा है, एक साल में उसका नहीं हो पाता है, दूसरे साल वो तैयारी कर रहा है, तो आप अपने आप को देखिए, देखिए सफलता तो आपको मिलेगी, लेकिन अभी मेरा जो वो चक्र है, ठीक है, वो जो प्रोसेस है, ठीक है, वो पूरा कंप्लीट नहीं हुआ है। तो जब भी आप डिमोटिवेट होने लगे लगे आपको ये विश्वास होना चाहिए कि आपको सफलता तो मिलकर रहेगी, बस अभी मेरा वो प्रोसेस, यानी जिस प्रोसेस से गुजरते हुए मुझे वो सफलता मिलेगी, वो प्रोसेस कंप्लीट नहीं हुआ। जिस दिन हो सकता है वो प्रोसेस कंप्लीट होने में एक साल का वक्त लग जाए, हो सकता है तीन साल का वक्त लग जाए, लेकिन आपको सफलता मिले। तो एक तो ये विश्वास रखना है कि अगर मैं इस फील्ड में उतरा हूं तो सफलता मिलेगी, और बड़ी चीजों, बड़ी सफलता हासिल करने के लिए एक समय देना पड़ता है, और वो समय आप जब देंगे तो एक वक्त आएगा कि आपको सफलता तो मिलकर रहेगी, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए। दूसरी चीज जो काउंट करती है असफलता, जब असफल होने लगता है बच्चा तो काउंट करती है उसके बैकग्राउंड की, वो किस बैकग्राउंड से आया है। कुछ लोग होते हैं बहुत अच्छी उनकी पढ़ाई लिखाई हुई है, बहुत अच्छे तरीके से वो अच्छे स्कूल से उनकी स्कूलिंग हुई है, कॉलेज से स्कूलिंग हुई है, वो आसानी से आते हैं और सफल हो जाते हैं। एक होता है कि उनका उनका बैकग्राउंड भी अच्छा रहा है, उनका पारिवारिक पृष्ठभूमि भी अच्छी रही है, तो वो आते हैं और हो सकता है एक साल में दो साल में सफल हो। एक आता है बिल्कुल गांव से आता है, मैक्सिमम लोग ऐसे तैयारी करते हैं जो गांव से होते हैं, छोटे शहरों से आते हैं, वो तैयारी में की प्रक्रिया में आते हैं। और जब वो तैयारी की प्रक्रिया में आते हैं तो ऐसी कंडीशन में क्या होता है कि उनका बैकग्राउंड थोड़ा सा मैटर करता है, ठीक है। आप, आप जो है किस स्कूल से पढ़ कर आए हैं, मान लीजिए आपने बहुत अच्छे से स्कूल से नहीं पढ़ाई की, आपका बैकग्राउंड उस तरीके का नहीं रहा कि आप जो है बहुत अच्छी यूनिवर्सिटी से पढ़े, तो लेकिन आपने सपना देख लिया कि भैया मुझे BPSC निकालना है, तो BPSC तो आप निकाल लेंगे, ये तो आपने कोई भी, ये ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है, एक ऐसी जगह है जहां पर आपको पूरा मौका दिया जाएगा सफल होने का, ठीक है। लेकिन आपको उस लेवल तक पहुंचने के लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी और उसमें समय लगेगा। जो इतिहास रचयिता होते हैं, ठीक है, इतिहास रचयिता वो आसानी से अपने लक्ष्य को नहीं पाते हैं, उसके लिए आपको वो जलना पड़ेगा, वो आपको अपना अपने आप को जलाना पड़ेगा उस प्रक्रिया के अंदर, ठीक है। मेरी मेरा बैकग्राउंड उस तरीके का नहीं रहा है, मेरी मेरी चीज़ें, मेरा पारिवारिक पृष्ठभूमि उस तरीके की नहीं रही है, मेरे घर मैं आईएएस का बेटा नहीं हूं, लेकिन अगर मैं इस मेहनत करके और मैं कल पीसीएस ऑफिसर बन गया तो मैं अपने गांव का, अपने शहर का शहर का वो इंसान बनूंगा जिसको पूरी दुनिया जानेगी। यानी कि एक उस पूरे क्षेत्र में जहां से आप आएंगे वो पूरा इतिहास रचा जाएगा। और इतिहास मतलब आप माल वाकई में एक आईएएस पीसीएस जो निकालता है उसे मैं इतिहास रचयिता ही मानता हूं, क्योंकि ये बहुत बड़ी पोस्ट है जिसको आप पाते हैं और वहां पर आपको बहुत बड़ी जिम्मेदारी दी जाती है। तो आपको उस प्रक्रिया में जलना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी, उसमें समय लगेगा और ये स्वाभाविक है। और आज तक मैंने कोई ऐसा स्टूडेंट नहीं देखा जो कि उस प्रक्रिया से गुजर बिना गुजरे हुए वहां तक पहुंचा है।
Thank you sir. तो बच्चों, जिस प्रकार से आपने देखा है कि एक लंबा समय है, एक लंबी कहते हैं कि एक प्रयास, कठिन परिश्रम, ठीक है, इन सभी चीज़ों में है आपकी bpsc की तैयारी का ये समय। तो उस पर सर ने जो आपको समझाए, इन बातों को ध्यान में रखेंगे। अगला प्रश्न आपके लिए, जो आप ही का प्रश्न है और जिसका आंसर भी मैं उन्हीं से पूछना चाहूँगा जो पूरे कहते हैं कि bpsc के क्षेत्र में इस प्रश्न का आंसर मुझे नहीं लगता कि किसी और के पास में इतना सटीक होगा, शायद मेरे पास भी ना हो, मैं इतिहास पढ़ाता हूँ। तो अगला प्रश्न जो है मेरा वह है वरुण सर से। वरुण सर, मैं आपसे यह पूछना चाहता हूं कि बिहार के जो बच्चे bpsc की तैयारी कर रहे हैं वो बिहार न्यूज़ के लिए क्या चीज़ें देखें, किन पोर्टल से जुड़ना चाहिए, किन अखबारों को चुनना चाहिए, कहाँ से तैयारी करें? या जाहिर सी बात है क्वेश्चन मेरा बहुत छोटा हो जाता है क्योंकि सर का कद इस क्षेत्र में बहुत ऊपर है, लेकिन क्वेश्चन छोटा हो जाता है, लेकिन ज़रूरी है कि आपको सर के माध्यम से यह जानकारी दे दी जाए ताकि आपको आगे तैयारी करने में आसानी हो। तो सर इस पे बच्चों का मार्गदर्शन करें कि किस प्रकार से न्यूज एनालिसिस करें, किन अखबारों को चुनें, किस प्रकार से ऑनलाइन तैयारी हो सकती है करंट अफेयर की, तो कृपया इस पे मार्गदर्शन करें।
धन्यवाद दीपक सर। सर इसको मैं दो वर्गों में बांटूंगा। एक तो सर नेशनल इंटरनेशनल जो करंट अफेयर्स है वो है, और दूसरा है बिहार करंट अफेयर्स। और दोनों की जो तैयारी है ना वो थोड़ी अलग ढंग से की जाएगी, क्योंकि जो राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम है इसके लिए तो हम द हिंदू या फिर इंडियन एक्सप्रेस जो भी आपको अच्छा लगे उसको आप फॉलो कर सकते हैं।
मुख्य परीक्षा के भी जो सवाल पूछे जाते हैं करंट अफेयर्स के, वह भी द हिंदू एडिटोरियल या फिर इंडियन एक्सप्रेस के एडिटोरियल से सीधा पूछ लिया जाता है। तो मुख्य परीक्षा हो या प्रारंभिक परीक्षा हो, अंतर्राष्ट्रीय राष्ट्रीय करंट अफेयर्स के लिए आप द हिंदू या फिर इंडियन एक्सप्रेस को फॉलो कर सकते हैं। अगर आप इंग्लिश माध्यम के छात्र हैं, अगर आप हिंदी माध्यम के छात्र हैं, फिर भी अगर आप इंग्लिश समझते हैं अच्छे से, तब भी आप इसको फॉलो कर सकते हैं। अगर आप कंप्लीटली हिंदी माध्यम के अगर छात्र हैं और आपको लगता है कि हिंदी न्यूज़पेपर ही मेरे लिए बेहतर रहेगा, तब फिर आप दैनिक जागरण, राष्ट्रीय संस्करण, अंतर्राष्ट्रीय और राष्ट्रीय घटनाक्रम के लिए पढ़ सकते हैं। अब आ जाते हैं सर, इसके अलावा हम पीआईबी को फोकस करते हैं, लेकिन ज़्यादा सोर्सेज अगर हम फोकस करते हैं तो फिर हमारी तैयारी ना सोर्स के इर्द गिर्द ही घूमते रह जाती है। तो अगर हम एक ही सोर्स को फॉलो करें और साल भर फॉलो करें तो वो मेरे, मुझे लगता है सर ज़्यादा बेहतर होता है। तो आप चाहे तो इंडियन एक्सप्रेस ले लें, चाहे आप द हिंदू ले लें, या फिर आप पीआईबी को फॉलो करें। तो तीनों जो बात है, पीआईबी भी जो पीआईबी का जो न्यूज़ हो या इंडियन एक्सप्रेस का हो, वो एक दिन आगे पीछे करके हर जगह आ ही जाता है। अगर मैं सर बिहार करंट अफेयर्स की आपसे बात करूं तो बिहार करंट अफेयर्स के लिए जो बिहार का राष्ट्रीय, जो बिहार का संस्करण आता है, हिंदुस्तान हो जो वहाँ का न्यूज़पेपर है, या फिर वहाँ का जो दैनिक जागरण है जो पटना का है, उसको आप फॉलो कर सकते हैं। और उसमें भी सर मतलब बिहार करंट अफेयर्स में भी जो सरकारी स्कीम्स हैं, जो सरकार ने कुछ जो फ्लैगशिप प्रोग्राम्स स्टार्ट किए हों, जैसे अगर मान लेते हैं कि जैसे इंडिया में, इंडियन लेवल पर अगर देखा जाए तो आत्मनिर्भर भारत है, तो बिहार लेवल पर भी जो प्रोग्राम्स स्टार्ट हो रहे हैं उस प्रोग्राम पर हम ज़्यादा फोकस कर सकते हैं। बजट और सर्वे पर हम ज़्यादा फोकस कर सकते हैं। तो वैसा नहीं है कि बिहार में बिल्कुल एकदम रैंडम पूछ लिया जाता है। बिहार में अगर कुछ प्रसिद्ध चीज़ें हो रही है, जैसे बापू टावर कहाँ बन रहा है, पिछली बार जो सर पूछा था कि सीता माँ की जो मूर्ति है वो कहाँ बन रही है, तो इस प्रकार का जो एक इंपॉर्टेंट सवाल होता है वो हम बिहार के न्यूज़पेपर में कवर कर सकते हैं, चाहे वो हिंदुस्तान हो या फिर दैनिक जागरण हो। जैसा सर आपने तीसरा प्रश्न पूछा ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के लिए, तो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के लिए सर वो चाहे तो मुझे फॉलो कर सकते हैं, ये उनका अपना ऑप्शन है कि वो मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो रोज़ सुबह नौ बजे डेली करंट अफेयर्स की क्लासेस होती है, उसमें वो फॉलो कर सकते हैं। उसमें सर एक पैटर्न इस प्रकार से रखा है कि सवाल को भी उसमें सॉल्व करवाता हूँ कि किस प्रकार से सवाल पूछा जा सकता है, और पिछले दिन का जो होता है, जैसे मान लो आज की अगर बात करें सर तो आज बारह तारीख है, तो बारह तारीख को अगर करंट अफेयर्स ले रहा हूँ तो ग्यारह तारीख वाले करंट अफेयर्स को भी रिवाइज करा देता हूँ। तो होता क्या है कि महीना जब आपका कंप्लीट होता है तो आप हर दिन के करंट अफेयर्स को दो दो बार पढ़ चुके होते हैं, और एक बार आप मंथ के एंड में पूरा मंथली पढ़ लेते हैं। तो तीन बार तो मैं ही करवा देता हूँ। अगर एक दो बार वो खुद भी पढ़ लेंगे तो मुझे नहीं लगता कि उसके बाद उनको करंट अफेयर्स के लिए कोई चिंता करनी पड़ेगी। या फिर अगर किसी अन्य ऑनलाइन स्रोत को फॉलो कर रहे हैं तो उसको भी फॉलो करते रहें।
जैसा कि आप सभी ने देखा कि सर ने केवल आपका डाउट नहीं क्लियर किया, सर ने वह जानकारी आपको दे दी जो बहुत ज़रूरी है। कहने का मतलब क्या आपको सुबह नौ बजे करंट अफेयर देखना है, करंट अफेयर से कैसे क्वेश्चन आएंगे वह भी मिलेगा, रिवीजन भी होगा, सारा का सारा जो डाउट है आपका और जो करंट अफेयर की जो चिंता है छोड़ दीजिए। वरुण सर ने उस चीज़ को अपने हाथों में ले लिया है और आपका उचित मार्गदर्शन होने वाला है। लेकिन बिहार पीसीएस में नकारात्मक जो ये निगेटिव मार्किंग आया है, इस निगेटिव मार्किंग से एक दो नंबर से पीछे रह जाना बहुत बड़ी चुनौती है। चांस भी है, क्योंकि अब तक लोग लक में काम आ जाता था, क्योंकि निगेटिव मार्किंग नहीं थी, लोग डेढ़ सौ क्वेश्चन लगाते थे। अब अगर कोई ऐसा करके आएगा तो काफ़ी पीछे चला जाएगा। तो आखिर उस एक और दो नंबर से किस प्रकार से बच के रहा जाए? जरूरी बात यह है कि मान लीजिए कि मैंने कोई लक्ष्य निर्धारित किया, वहां पचास कदम चल के जाता हूं, कोई ऐसा मिले जो चार कदम चलने पे बता दे कि यह लक्ष्य आपको हासिल हो जाएगा। जी हाँ, ऐसे बड़े-बड़े क्वेश्चंस को बहुत ही दो चार पदों में एक्सप्लेन करके, दो चार चरणों में एक्सप्लेन करके, तीन लाइन के अंदर उसका उत्तर निकालने वाले नमन सर के पास मैं चलता हूं और इस क्वेश्चन का आंसर पूछता हूं। नमन सर, आप मुझे बताएं कि ये जो दस नंबर जो मैथ है, क्योंकि इस बार यह बहुत जरूरी हो गया है, क्योंकि अगर एग्जाम निकालना है, एक दो नंबर से आपको बोलना ना पड़े बच्चों को कि पेपर नहीं रुका, भाई पेपर रुक गया, ये हो गया, तो ना रुके, और उसके लिए दस नंबर बहुत जरूरी हैं। तो इस मैथ में दस नंबर के लिए किस प्रकार की तैयारी होनी चाहिए, किस प्रकार से फोकस करना चाहिए, किन टॉपिक पे अच्छा फोकस करना चाहिए, कृपया बच्चों का मार्गदर्शन करें सर।
सर जैसे आपने कहा अभी कि बच्चे एक दो नंबर से रुक जाते हैं, तो मैथ्स एक ऐसा सब्जेक्ट है सर जिसमें हमें कुछ याद नहीं करना। लाइक जैसे मैं और विषयों की बात करूँ तो हमें कई चीज़ें ऐसी होती हैं कि रट लो। इस लाइक मैं मतलब आपके सब्जेक्ट में नहीं जाऊँगा, फिर भी सर एक एग्जाम्पल दूँ कि बाबर की डेथ कब हुई थी, तो यहाँ पर ये नहीं है कि हमें ये नहीं पूछेगा बाबर की डेथ क्यों हुई थी, मान लो घोड़े से घुर के मरा, कैसे मरा। मैथ्स में क्या है, एक प्रॉपर एक कॉन्सेप्ट होता है। मेरा आंसर भी अगर वन आएगा, सभी का आंसर वन आएगा, उसमें रटने की ज़रूरत नहीं है हमें। तो मैथ्स में छोटे-छोटे चीज़ें होती हैं, आठ या दस टॉपिक हैं, वो अगर हम अच्छे से कर लें तो हम क्लियर कर सकते हैं मैथ्स में। और मैथ्स ऐसा नहीं है कोई अलग से पूछता है, हमारी जो डेली यूज़ की मैथ्स है वही पूछता है। लाइक परसेंटेज पूछ लिया उसने, आप शॉपिंग करने गए उसने पूछ लिया कि प्रॉफिट कितना हुआ, लॉस कितना हुआ। आप स्टार्टिंग सुनते हुए आए कि हम परसेंटेज की बात करते हैं, हम एवरेज की बात करते हैं, हम कहीं जा रहे हैं तो हमें हम समय चाल दूरी की बात करते हैं। तो मैथ्स में आठ या दस टॉपिक ऐसे हैं, उन्हें हम अच्छे से कर लें। मैथ्स में सर कॉन्सेप्ट है मेन, अगर आपने कॉन्सेप्ट पकड़ लिया तो हम पेपर को आराम से दस के दस नंबर ईजिली ला सकते हैं। दूसरी चीज़ क्या होती है सर, ये जो मैथ्स का विषय है, हमें ऐसा तो नहीं करना कि हमें नाइन टेन में हमें स्टेप मार्किंग्स मिलेंगी। कुछ बच्चे क्या करते हैं वो पूरा पूरा स्टेप लिखते हैं, पहला दूसरा, क्योंकि हमें बचपन से आदत वही पड़ी होती है कि आप पूरा पूरा स्टेप लिखो। कंपटीशन पेपर है, आपको पांच ऑप्शन है, पांच में से एक ऑप्शन लगाना है, आगे बढ़ना है। तो हम उस दस स्टेप्स को हम चार या पांच स्टेप में कैसे ले आएंगे और हम समय बचा के अपने और विषयों को करेंगे, तो ये हम मैथ्स में ईजिली कर लेते हैं और हम अच्छे से दस के दस नंबर प्राप्त कर लेंगे सर इस सब्जेक्ट में।
जी सर, धन्यवाद सर।
तो बच्चों ने देखा होगा कैसे सर ने एक मिनट के अंदर पूरा जादू आपको दिखा दिया। बाकी आपको जो रियल जादू है वो आपको सर के सेशन में आपने देखा ही होगा, और बाकी 69th BPSC की तैयारी में आपको देखने को मिलेगा। अब कहते हैं कि किसी भी एग्जाम की तैयारी के लिए सबसे जरूरी है रणनीति। अब मैं जो अगला क्वेश्चन है वह रणनीति पे पूछूंगा, और अगर रणनीति की बात की जाए, स्ट्रेटजी की बात की जाए, लक्ष्य को साधने की बात की जाए, तो हमारे पास है उसके लिए हमारे अर्जुन। जी हाँ, इस प्रश्न के जवाब के लिए मैं चलता हूं हमारे जगदीश सर, बच्चों के द्वारा बहुत ही फेमस नाम लिया जाता है जेजे सर। तो जेजे सर से क्वेश्चन है कि सर कृपया बच्चों का मार्गदर्शन करें इस क्वेश्चन पे कि सब्जेक्ट की बात अगर करें तो कौन सा सब्जेक्ट है जिन पर बिहार पीसीएस के बच्चों को बहुत ज़्यादा ध्यान देना चाहिए, ठीक है, और किस प्रकार से क्रम जो है वह एक सटीक क्रम बनाएं और उस तरीके से अपनी तैयारी को आगे बढ़ाएं। तो कृपया सर बच्चों का मार्गदर्शन करें।
धन्यवाद। बेहद ही महत्वपूर्ण प्रश्न दोस्तों, और फिर से मैं आपका अटेंशन जो है महाभारत की तरफ लेके जाना चाहूँगा। क्या आप अर्जुन बनना चाहते हैं या आप जो है अभिमन्यु बनना चाहते हैं? अर्जुन ना केवल चक्रव्यूह को भेदता है, वहां पे जीत हासिल करके वापस विजेता बन के वापस लौटता है, जबकि अभिमन्यु यहाँ पे उसके पास में एक एस्पिरेशन थी, he want to be a fighter, अंदर जा करके क्योंकि एक राइट स्ट्रैटेजी नहीं है, हारता। वही सचिन तेंदुलकर डबल सेंचुरी भी मारता है और वही डबल सेंचुरी मारने वाला सचिन तेंदुलकर जीरो पे डक पे भी आउट होता है। तो रीजन क्या है? It's all about the strategy. यह व्यक्तित्व का परीक्षण है, यहाँ पे आपके डिसीजंस हैं वह आपको कहीं ना कहीं मेरिट पे, वरीयता पे आगे लेके जाएंगे। तो वैसे ही विषयों को भी आपको जो है यहाँ पे चुनना होगा। यह भावुक डिसीजन नहीं होना चाहिए। सबसे पहले आप प्रोपोर्शनलिटी देखिए कि मेरे पास में समय कितना बचा है, और at the same time cut off clear करने के लिए जो मुख्य आपके पास में विषय है, जैसे कि आपके पास में इतिहास है, जैसे कि आपके पास में विज्ञान है, जैसे कि आपके पास में करंट अफेयर्स है, यह तीन सेगमेंट जो है अपने आप में दो तिहाई हिस्सा जो है बना देते हैं। 66% मात्र इन तीन विषयों से दोस्तों जो है आप कवर कर पाएंगे। और कोई भी प्रीलिम्स हो या मेंस हो, अगर आप 60% भी अगर उसमें एक्यूरेसी से अटेम्प्ट कर रहे हैं तो I think आप यहाँ पे जो है एक सेफ जोन के अंदर बेसिकली दोस्तों अपने आप को पा पाएंगे, चाहे वो प्रारंभिक परीक्षा की मैं बात करूं या मुख्य परीक्षा की मैं आपके पास में बात करूं। अब फिर बाद में आपके पास में सब्जेक्ट्स आ जाते हैं, जैसे कि ज्योग्राफी वाले सब्जेक्ट्स हैं, पॉलिटी के सब्जेक्ट्स हैं, या फिर मैथ्स से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस हो सकते हैं, या फिर आ, सामान्य हिंदी से रिलेटेड हो सकते हैं, तो उनको भी आप प्रोपोर्शनल में रखें। पर हमेशा याद रखने की कोशिश कीजिएगा कि हर चीज़ को एक अनुपात के अलावा रिवीजन जो है, प्रैक्टिस जो है, वो उन चीज़ों पे सबसे ज़्यादा फोकस किया जाए, जैसे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं, जैसे कि आपके पास में हिस्टोरिकल जो एनालिसिस है, पीवाईक्यूज के विगत वर्षों में जो प्रश्न पूछे गए हैं, उनको जरूर देखें। सबसे पहले कोई भी परीक्षा क्या डिमांड कर रही है आपसे, वह जरूर देखें। तो हर परीक्षा के अंदर जो है आप प्रीवियस ईयर पेपर्स को देखते हुए चल रहे हैं, तो आपको मैं ये जरूर राय देना चाहूँगा कि पिछले पाँच वर्षों का आप जरूर एनालाइज कीजिएगा। 2017-18 से जो बेसिकली यहाँ पे पैटर्न BPSC का चेंज देखा गया है सर, उसके बाद से अभी जैसे निगेटिव मार्किंग इंट्रोडक्शन से लेकर के, तो अब कहीं ना कहीं आपके पास में नेगेटिव मार्किंग के बाद में स्ट्रेटजी जरूर चेंज हो सकती है, पर सब्जेक्ट्स का जो अनुपात है अभी भी बेसिकली प्रोपोर्शनलिटी वही रखी गई, उसमें कोई मेजर चेंजेस नहीं है। तो मेरा आपसे वापस वही अनुरोध रहने वाला है कि अगर आपके पास में जो ये तीन चार सब्जेक्ट्स मैंने स्पेसिफिकली आपको बताया है, यह आपने अच्छे से प्रिपेयर किए हैं, तो इसकी प्रैक्टिस साथ में करते रहिए, इनके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन साथ में देखते रहिए। यही कहीं ना कहीं जो है आपको चक्रव्यूह को भेदने में भी और उस पर जीत पाने में भी जो है एक सक्षम बनाएंगे। धन्यवाद।
Thank you sir. तो जैसा कि बच्चों आप सभी ने देखा कि सर ने आपको इस बारे में जानकारी दी। कहते हैं सबके अपने अपने राम हैं, सबके अपने अपने विचार हैं, सबके अपनी अपनी रणनीति है। लेकिन आपकी अगर आप अपनी इस रणनीति में सर के इन दो शब्दों का, अगर सर के इन दो शब्दों को जोड़ लेंगे तो आपकी रणनीति जो है वह उस अर्जुन के समान हो जाएगी, जहाँ पे आपको सफलता जो है वह निश्चित मिलेगी। जी हाँ बच्चों, अब एक क्वेश्चन जो है थोड़ा सा ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से जुड़ा हुआ है। क्वेश्चन कहता है कि हम सभी को याद होगा और सर लोग को भी मालूम होगा कि हम लोग के ज़माने में शिक्षक जो थे उनकी बहुत रिस्पेक्ट होती थी, बहुत इज्जत होती थी। अगर कभी हम बाज़ार में निकले हैं, कहीं गए हैं, मास्टर साहब को देख लिया तो सिट्टी पिट्टी गुल हो जाती थी, मास्टर साहब हैं, निकलते नहीं थे, झांकते नहीं थे, उनके सामने निकलने से बचते थे। लेकिन आज के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के ज़माने में सर मैंने ये चीज़ महसूस की है कि कोई भी बच्चा आता है, किसी टीचर को कुछ बोल के चला जाता है, ऑनलाइन ट्रोलिंग जैसा एक हो गया है। तो क्या इसका अर्थ यह है कि अब जो बच्चे हैं वह शिक्षक की रिस्पेक्ट करना भूल गए हैं या फिर उस प्रकार के शिक्षक नहीं हैं? इसमें बहुत मन में एक असमंजस चलता रहता है, तो कृपया करके इसके बारे में कुछ जानकारी दें sir. Salim sir.
Sir, online platform खास करके सोशल मीडिया की अगर बात की जाए तो सोशल मीडिया ने ये ऑनलाइन ट्रोलिंग का एक जो मतलब एक ट्रेंड शुरू किया है। तो क्योंकि लोग फेसबुक पर, व्हाट्सएप पे और बहुत सारी जगहों पे ये ट्रोलिंग करते हैं, तो अपनी पसंद और नापसंद को ज़ाहिर करते हैं और कभी-कभी वो एब्यूज़िव टाइप की हो जाती है, ठीक है। तो वो सारी चीज़ें वो फॉलो करते हैं सोशल मीडिया पर, और सभी लगभग आजकल सोशल मीडिया पे है, और ख़ास कर की यंग जनरेशन। तो एक्चुअली वो उसी ट्रेंड को अपनी पढ़ाई में, यानी कि जो आप जिस टीचर से पढ़ते हैं, क्योंकि ऑनलाइन प्लेटफॉर्म खास करके कोविड के बाद जो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म बहुत तेज़ी से उभर कर आया, तो उसी प्रक्रिया को जो कि वो सोशल मीडिया पर, फेसबुक पर, व्हाट्सएप पे जो चीज़ें वो अपने आप को व्यक्त करते हैं, जिस तरीके से व्यक्त करते हैं, वही चीज़ें अब ये शिक्षा में भी पढ़ पढ़ाई करते वक्त, ऑनलाइन क्लासेस करते वक्त वो उसी चीज़ को फॉलो करने लगते हैं। कुछ बच्चे, सारे बच्चे नहीं। मैं ऐसा मानता हूँ और मेरा ये बहुत मतलब बहुत ज़्यादा इस चीज़ पर विश्वास है कि आज भी जो अच्छे बच्चे हैं जो वाकई में पढ़ने के लिए ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर या ऑफलाइन प्लेटफॉर्म पर कहीं पर भी आ रहे हैं, और अगर एक टीचर बहुत अच्छा अपना डेडिकेशन दे रहा है, बहुत अच्छा अपने आप को प्रयास कर रहा है, तो आज भी जो बच्चे हैं वो अपने शिक्षक की बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करते हैं, बहुत ज़्यादा उनसे प्रेम करते हैं, बहुत ज़्यादा उनसे मोहब्बत करते हैं और उस मोहब्बत को वो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे जाहिर भी करते हैं। और कुछ ऐसे बच्चे होते हैं जो जाहिर नहीं कर पाते लेकिन वो रिस्पेक्ट बहुत ज़्यादा करते हैं। तो जो वाकई में तैयारी करने आ रहे हैं, जो वाकई में मेहनती बच्चे हैं, जिनको वाकई में लक्ष्य हासिल करना है, तो उनको वो कभी ट्रोल नहीं हो सकते। ये मेरा परम विश्वास है। तो ये मेरे अपने विचार हैं इस चीज़ को लेकर। लेकिन क्योंकि ये इथिक्स का भी एक टॉपिक है, तो मैं चाहूँगा कि इसके एक्सपर्ट जे जे सर जो हैं वो अपने इस पर विचार रखें।
धन्यवाद सर। ये बहुत ही एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है जो हम आज के इस Panel Discussion में बच्चों के सामने भी डिस्कस करना चाहते हैं और ये एक वाइड स्प्रेड टॉपिक है, खाली एडटेक में ही नहीं, रेदर हर एक जगह पे सोशल मीडिया में, जैसा कि सर ने अभी वक्तव्य दिया कि हर जगह पे जो है यहाँ पे अभिव्यक्ति आर्टिकल 19 क्लॉज 1 हर जगह पे बेसिकली इम्प्लाइड अपने आप में हो जाता है। पर सर एथिक्स के डायमेंशन से और सिविल सर्विस के डायमेंशन से अगर मैं देखूं तो क्योंकि हम अध्ययन अध्यापन में बेसिकली पेपर 4 या फिर आपके पास में देखा जाए तो एथिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर इसको मैं रखूं तो ये एक इंटेग्रिटी का इश्यू है sir. When nobody is looking over your shoulder still you are doing right और रॉन्ग। जब आपके ऊपर टीचर की, जब आपके ऊपर प्रधानाचार्य की या आपके ऊपर प्रोफेसर की या डीन की नज़र है, क्योंकि एंड ऑफ द डे आपका मूल्यांकन उनके हाथ में है, आपका अनुशासन अगर भंग होता है तो उसका कहीं न कहीं आपके पास में एक निगेटिव इम्पैक्ट रिजल्ट के ऊपर या वाइवा के ऊपर या मार्क्स पे देखने को मिलता है। तब कहीं न कहीं जो है बच्चा यहाँ पे स्कूल में या कॉलेज में एक अनुशासनबद्ध या फिर आपके पास में एक रिचुअल्स को फॉलो करता है, एक हायरार्की को प्रॉपर कमांड को फॉलो करता है। बट क्योंकि सोशल मीडिया अपने आप में कई जो है अच्छी चीज़ें भी लेके आया है, बट सोशल मीडिया का ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में देखा जाए तो ये एक निगेटिव फॉल आउट भी रहा है कि जहाँ पे भी बच्चा कई रीजंस के कारण फ्रस्ट्रेट रहता है, कई रीजंस के कारण वह डिसअपॉइंटेड भी रहता है, तो कई बार वो क्या करता है अपने व्यक्तिगत चीज़ों के कारण, और कई बार जो होता है आपके पास में व्यक्तिगत नहीं और कई पब्लिक रीजंस के कारण भी, और यहाँ पे जिसको हम कह सकते हैं कि पुनर्धारणा के कारण भी वह कई बार क्या कर सकता है आपके पास में बिना एक व्यक्तिगत जानकारी रखे हुए अध्यापक के बारे में या प्लेटफॉर्म के बारे में वह अपने अभिव्यक्ति को थोड़ा नकारात्मक तरीके से यहाँ पे प्रस्तुत भी करता है। पर बीइंग अ टीचर एक बड़ा दिल रखते हुए हम लोग बेसिकली उसको ज़्यादा बेसिकली हाईलाइट नहीं करते। हम ये कोशिश रखते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स को बेहतर तरीके से टू द पॉइंट पढ़ाया जाए और हमारा फोकस और स्टूडेंट्स का फोकस जो है अध्ययन व अध्यापन पे रहे। So obviously goes without saying, जो भीतर गया वही तर गया, ये अध्यापक पे भी लागू होता है और यह स्टूडेंट्स पे भी लागू होता है दोस्तों। तो आपको भी ज़्यादा से ज़्यादा फोकस जो है वह लर्निंग पॉइंट्स पे करना है, ना कि यहाँ पे जो है डिस्कशंस में या फिर ट्रोलिंग में या फिर निगेटिव एस्पेक्ट्स के ऊपर। इंटीग्रिटी फॉलो करना, क्योंकि एक सिविल सर्वेंट्स के अंदर इंटीग्रिटी सबसे बड़ी चीज़ होती है कि एक अध्यापक की नज़र नहीं आप पे, एक जो है आपके संरक्षक, आपके गार्जियंस की नज़र नहीं है आपके ऊपर। आप ईयरफोन लगा के लाइब्रेरी में, घर पे या कहीं भी पढ़ रहे हैं, but still you are choosing the right thing. आप अपना अनुशासन जो है वह भीतरी होता है, वो बाहरी, वो दिखावा नहीं होता है। तो उस इंटरनल डिसिप्लिन को भी आप मेंटेन करते रखें, तो यह सबसे पहली जो है प्री रिक्विजिट रहने वाली है दोस्तों। सर अब एक प्रश्न सभी विद्यार्थियों के जो मनस पटल पे चल रहा है, और इस बार भी स्पेसिफिकली 68 BPSC के एस्पिरेंट्स ने बेसिकली वो क्वेश्चंस काफ़ी कमेंट सेक्शन में भी हमने देखा जब हम नोटिफिकेशन लेके गए थे कि सर वैकेंसीज साल भर साल कम होते जा रही है, और क्या हमारा होगा, क्या हमें अटेम्प्ट करना चाहिए या फिर हमें वेट करना चाहिए सिक्सटी नाइन्थ या फिर सेवेंटी BPSC का। तो सर आपका क्या विचार है, स्टूडेंट्स इसके ऊपर जो कहीं कंफ्यूजन देख रहे हैं कि सर वैकेंसीज बढ़ रही हैं घट रही हैं, तो आप इसके ऊपर स्टूडेंट्स के अंदर किस तरीके से जो है एक कॉन्फिडेंस इनकलकेट करना चाहते हैं? Mic off to you sir.
तो बच्चों बहुत ही अच्छा क्वेश्चन सर ने यहाँ पे पूछा है। मैं एक लंबे समय के अनुभव के साथ में शेयर करता हूँ। खाली हमार सर के बाल नहीं पाकल, दाढ़ियों के बाल पाक गइल बा, तो बहुत ज़रूरी बात बोला तो ध्यान से सुनिए लोग कि यूपीएससी में भी लंबे समय से वैकेंसी आई, लगातार पोस्ट कम हुई, लेकिन जो बच्चा कठिन परिश्रम के साथ लगा रहा सफलता हासिल करता है। अगर मैं बात करूं आपसे कि पोस्ट निरंतर कम हो रही है तो चिंता मत कीजिएगा। आपको क्या 10 पोस्ट चाहिए या 200 चाहिए? आपको चाहिए एक। अगर आप मेहनत कर रहे हैं तो वह एक पोस्ट आपके लिए तैयार है। तो आप इस अपने आसपास में नकारात्मक जो आपका एक पूरा इन्वायरमेंट आपने बना रखा है कि भाई ये नहीं होगा वो नहीं होगा, हम अपने रास्ते में ब्रेकर्स को क्यों देख रहे हैं? हम अपने रास्ते को क्लियर करते हुए और स्टेप पॉजिटिव होते हुए, सकारात्मक होते हुए सही क्रम में आगे बढ़ना चाहिए। तो इस प्रकार से आज का डिस्कशन हम सबने किया। आप भी इस प्रकार से अपने लक्ष्य को निर्धारित करें। आपको सीट एक चाहिए, पोस्ट कितनी भी हो, अगर बढ़ भी जाए तो भी आप उसको लेकर बहुत ज़्यादा खुश मत होइए, कम हो जाए तो निराश तो होना ही नहीं है, क्योंकि पोस्ट बस एक चाहिए और वो आपको दिलाने के लिए हम सभी शिक्षक एक साथ मिलकर मेहनत करने वाले हैं और 69th BPSC में बच्चों फोड़ देंगे। एक बात याद रखिएगा, पढ़ लो चाहे कहीं से, अधिकारी बनोगे यहीं से। धन्यवाद।